मित्रो अब हमारे बीच प्रधानमंत्री जी आए हैं आप उनके बात को सुनेंगे आधन ये प्रधानमंत्री जी का भारत माता के राउने सब बढ़िया है ने हाल टाल ठीग है ने मन पर विराजबान हमारे वरिष्ट नेता डाक्टर सीपी ठाकूर जी अवरंगाबाद के साउसत सिमान सुझिल जी जानाबाद से साउसत राष्टिय लोक्समता पार्टी के सहप्रदेश अद्यक्ष डाक्टर हरून जी अवरंगाबाद से विधान पार्षत राजेन कुमार सी भाजपा अवरंगाबाद के अद्यक्ष प्रसोतम जी लोग जन्सक्ती पार्टी के स्री अनुप ठाकोर राष्टिय लोक्समता पार्टी के स्री अशोक महता हम पार्टी के स्री अजेश सी इस चुनाव में NDA के जो उमीदवार है भाजपा से प्रत्यासी अवरंगाबाद के सी रमाधार सी बाजपा के नवीन नगर के विदान सबा उमीदवार गोपाल नारायन सी हम पार्टी के कुटुमबा विदान सबा से उमीदवार संतोष कुमार सुमन जी राष्टिय लोक्समता पार्टी से ओबारा विदान सबा के उमीदवार चंद्रपुशन वर्मा जी बाजपा से गो विदान सपागी उमिद्वार स्री मनोश शर्मा जी लोग जनसक्ति पाटी के स्री रभीकंज विदान सपागी उमिद्वार स्री प्रमोथ कुमार सी बाजपा से गुरुवा विदान सपागी उमिद्वार राजीव दांगी जी हम पार्टी से सेरगाटी विजान सबाग उमिद्वार स्री मुकेश कुमार और मंच पर बिराजमान सभी वरिष्ट महानुभाव और विशाल संग्हा में पदारे हुए मेरे प्यारे भाईयो बहनो मुझे औरंगाबाद आने का ये पहला सो भागी मिला है और ऐसी चम चमाती धूप में चमड़ी भी चीर दें ऐसी भीड में आप लोगों ने इतना ताफ होने के बाद भी जो मुझे आशिरवाद दिये है मुझे प्यार दिया है मैं आपको नमन करता हूँ आपके आशिरवाद यही मेरी सबसे बड़ी पूंजी है मैं दूर दूर तक जहां भी नजर पहुँचे लोग ही लोग नजर आ रहे हैं मैंने मानता हूँ वहां तक मेरी आवाज पहुंची होगी जहां लोग खड़े हैं भाईयो बहनो चुनाव में तो रेली आप बहुत देखी है लेकिन यह रेला नहीं यह तो रेली से आगे पढ़के रेला रेला से आगे पढ़के आंधी का रूप ले लिया है भाईयो बहनो यह चुनाव 21 सदी में बिहार की जगा कहां होगी ना सिर्ब हिंदुस्तान के नक्षे पर दुनिया के नक्षे पर बिहार कहां जगा बनाएगा इसके लिए यह चुनाव है मेरे भाईयो बैने इसके लिए चुनाव है यह चुनाव कौन विधायक बने कौन न बने किसकी सरकार बने किसकी सरकार न बने कौन पर्टी जीते कौन पर्टी न जीते कौन नेता आएं कौन न नेता आएं यह चुनाव उस बात का नहीं है मेरे भाईयो बैनों यह चुनाव इस बात का फैसला करने के लिए है कि बिहार का भविष्य क्या होगा यह चुनाव इस बात का है कि नव जवानों का भाग्य कौन बदलेगा यह चुनाव इस बात का है कि बिहार को विकात की नई उचाईयो पर कौन ले जाएगा और इसलिए मेरे भाईयो बैनों इस चुनाव में इस चुनाव में जब आप मतदान करें तो आप यह जरा महा स्वार्थ बंधन बना है उस महा स्वार्थ बंधन के इतियास को और भुद्काल को पर आप पूरी तरह जान लीजिए यह लोग कौन इकटे आए हैं और क्यों इकटे आए हैं यह तीनों वो लोग हैं जिनोंने महा स्वार्थ बंधन बनाया है वे कभी न कभी बिहार में राज किये हैं कॉंग्रेस ने पैटालीस साल तक राज किया लालू जी ने नितिश जी ने ए बड़े भाई छोटे भाई ने पचीश साल राज किया और तीनों ने मिला करके शाठ साल तक बिहार में राज किया है मुझे बताईए भाईयो क्या शाठ साल एक कम समय है क्या साठ साल में सब कुछ हो सकता है ये नहीं हो सकता है अरे दुनिया में कुछ देश जो 30 साल पहले पैदा हुए, 40 साल पहले पैदा हुए आज वो दुनिया में नंबर एक पर पहुँच गए बिहार में इन्होंने 60 साल तक सरकारे चलाई लेकिन बिहार के नवजबान को रोजगार तक नहीं दे पाए मैं पूछना चाहता हूँ, ये बिहार ने दो-दो रेल मंत्री दिये लालू जी रेल मंत्री धेक नहीं थे, नितिश जी रेल मंत्री धेक नहीं थे अब मुझे बताइए, आपको कलकत्ता जाना है तो टिकट मिलता है क्या? मिलता है क्या ट्रेन में जगा मिलती है क्या आप मुझे बताइए जिन लोगों ने ऐसी सरकारे चलाई हो ऐसे लोगों पर और बरोसा कर सकते हैं क्या उन पर बरोसा करना चाहिए क्या उनको दुबारा लाना चाहिए क्या उनको रोकोगे पक्का रोकोगे लेकिन इसके लिए आपको मेरी मदद करनी पड़ेगी करोगे ऐसे नहीं सब के सब आथ उपर करके बताओ करोगे सब के सब आथ उपर करके बताईए करेंगे पक्का करेंगे पक्का करेंगे देखिए 16 तारिकों मतदान है कब है कब है अभी आपके पास कुछ दिन बचे है यहाँ आया हुआ एक एक व्यक्ति पचास-पचास मतदाताओं को लेके बैठ जाएगा करोगे एक-एक व्यक्ति पचास-पचास मतदाताओं से मिल ले उनको बात पहुंचाए और सोला तारी को वो बटन दबाएं ताकि बिहार के भाग्य का रास्ता खुल जाए भाई योबैनो ये काम आप लोग करोगे फिर एक बार हात उपर कर के बताईये करोगे पक्का करोगे मैं आपका बहुत बदा भारी हो बाई बैनो ये जो आपका मिजाज है ये मिजाज ही परिवरतन लाने वाला है इस बार बिहार में इस बार बिहार में भाग्य बदलने का जिम्मा मेरे नौजवानों ने उठाया है सारे बिहार का जबान एक मुस्त हो गया है कि अब बिहार को बरबाद नहीं होने देना है आप मुझे बताईए ये जो चुनाव लड़ रहे है लालू जी हो नितीश जी हो मेडम सोनिया जी हो इन लोगों ने अपने साट साल का काम का हिसाब देना चेक नहीं देना चाहिए ऐसे नहीं ताकत से बताओ इन्हों ने अपने काम का हिसाब देना चाहिए पाई पाई का हिसाब देना चाहिए पल पल का हिसाब देना चाहिए बिहार में साट साल में क्या किया बताना चाहिए किसने किया बताना चाहिए क्या क्या किये बताना चाहिए कब कब किया बताना चाहिए भाई यो बेहनों लेकिन पूरा चुनाव देखिए आप अब कुछ दिन के बाद तो मतदान शुरू हो जाएगा लेकिन अभी तक ये तीनों लोग उन्होंने बिहार के लिए क्या किया इसके लिए एक शब्द भी बोलते नहीं है बोलते हैं क्या? मोधी मोधी को गाली दो गाली सुबह डिक्षिनेरी खोल करके बैठ जाते हैं कि आज मोधी को नई गाली कौन सी देंगे अब तो डिक्षिनेरी भी खाली हो गई है तो उन्होंने एक फैक्टरी खोल के रखी है नई नई गालिया बनाने की factory, और वो factory से रोज माल ले करके निकलते हैं, और दिन रात मोदी को गालिया दे रहे हैं, क्या ये चुनाव है क्या? क्या चुनाव में काम का हिसाब नहीं दोगे? चुनाओं में बिहार के लिए क्या करोगे यह नहीं बताओगे भाई यो बेहना उनके पास कहने को कुछ बचा नहीं है कोई भी सरकार हो जब चुनाओं में जाती है तो उस सरकार का दाईत्व बनता है कि वो जनता को अपने काम का हिसाब दे लेकिन वे अपने काम का हिसाब नहीं दे रहे है साट साल उन्होंने काम किया यहाँ बरबादी लाने का काम किया है उद्योग धंदे अगर नहीं आएंगे तो नवजवान को रोजगार मिलेगा मुझे बताईए रोजगार मिलेगा क्या आप बिहार के नवजवान को रोजगार चाहिए कि नहीं चाहिए बिहार के नवजवान का पलाइन बंद होना चेक नहीं होना चाहिए बिहार के बेटे को अपने माबाप की सिवा करने का मोका मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए आज मैं अभी कुछ दिन पहले दिल्ली से फरिदाबाद मेट्रो ट्रेंड में गया था फरिदाबाद स्टेशन पर गया था तो जब मैं मेट्रो में जा रहा था तो बाकी लोग पैसेंजर आकर के नमस्ते करने आते थे तो सारे पैसेंजर को मैं पूछता था कौन हो क्या कर रहे हो कहां से आए हो आपको अस्षर होगा मुझे जितने नवजवान मिले उसमें से शायद एकाद कोई और होगा बाकी सारे के सारे बिहार के नवजवान थे मैंने पुजा क्या कर रहा हो तो बोले साब नौकरी के लिए आया हूँ तो फ़लाने कार खाने में साइद एक इंटर्विव है तो मैं जा रहा हूँ कोई कहता है वहाँ पर जा रहा हूँ कोई कहता है वहाँ पर जा रहा हो सारे लोग नौकरी की तलास में उस ट्रेन के अंदर सफर कर रहे थे मेरे साथ और ज़्यादातर लोग बिहार के नौजवान थे और मुझे कह रहे थे कि साथ हम तो नौकरी के लिए आए हैं लेकिन कर्द करकर के भी चुनाओ के समय वापिस जाने वाले हैं और इस सरकार को हटाने वाले हैं ये मिजज है बिहारियों का पुरे देश में मुझे अभी अमेरिका में बिहार के कुछ लोग मिले थे जब मैं मिला उनको मुझे इतना गर्व हुआ इतना अभिमान हुआ कि मेरे देश के नागरिकों ने अमेरिका में आकर के क्या अपने आपको आगे बढ़ाया है और वो सारे के सारे बिहार के थे अगर बिहार के लोग अमेरिका में जाकर के कमाल कर सकते हैं अगर बिहार के लोग हिंदुस्तान के किसी भी कौने में जाके कमाल कर सकते हैं तो बिहार में क्यों नहीं कर पा रहे हैं इसका कारण है कि बिहार में इन्हें आउसर नहीं मिलता है उन्हें मोका नहीं मिलता है मुझे बताईए नवजवानों अगर आपको मोका मिले तो आप बिहार को बदल दोगे कि नहीं बदलोगे नया बिहार बनाओगे नहीं बनाओगे बिहार आगे बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा बिहार में ये ताकत है मेरे भाईयो बिहार की जवानी अब बिहार के बदलने के लिए दिवानी बन गई है दोस्तों और इसलिए बिहार को बरबाद करने वालों की रवानगी भी तैय हो गई है भाईयो ये जमानी ही उनकी रवानगी करेगी, ये पक्का है मेरे भाईयों आप मुझे पताईए, बिहार के मुख्यमंत्री जी ने आपको कहा था 2010 में, कि मैं बिहार में हर गर में बिजली पहुचाऊंगा ऐसा कहा था जर आप जोड से बताईए, कहा था? आपको याद है तो बताईए, कहा था? बिजली लाऊंगा ऐसा कहा था? उन्होंने ये भी कहा था, कि अगर मैं 2015 में चुना होगा और 2015 तक अगर बिजली नहीं लाता हूँ, तो मैं वोट मांगने के लिए नहीं आऊंगा ऐसा कहा था? बोट मांगने के लिए नहीं आऊंगा ऐसा कहा था? कहा था नहीं कहा था? मुझे बताईए बिजली आई, जोर से बताईए बिजली आई, बिजली मिली, बिजली दिखी, नहीं आई ना? वो आये की नहीं आये? बोट लेने के लिए आगये की नहीं आगये? आये की नहीं आगये? आपसे दोका किया की नहीं किया? आपसे दोका किया की नहीं किया? वो अपने वादे से मुकर गये की नहीं मुकर गये? क्या ऐसे लोगों पे भरोसा किया जा सकता है ऐसे लोगों पे भरोसा किया जा सकता है और इसलिए मैं कहता हूँ भाईयो बेणो अब बिहार ऐसी सरकार जेल नहीं सकता है जो बिहार को बर्बाद करने के लिए बनती है मैं हरान हूँ हम जंगल राज को याद करते हैं तो लालू जी तो परिशान नहीं होते हैं नितिश जी परिशान हो जाते हैं क्यों भाई आप ही तो थे जिन्मोंने लालू राज को जंगल राज कहा था और आज उस लालू जी के साथ बैड़ गए तो आपने आप अब जंगल राज बोलने से कत्रा रहे हो डरते हो और कोई जंगल राज बोले तो परिशान हो जाते हो आप मुझे बताईए भायो क्या दुबारा बिहार को जंगल राज चाहिए पूरी ताकत से बताओ कौने कौने से आवाज आनी चाहिए क्या बिहार को जंगल राज चाहिए बिहार को जंगल राज चाहिए बिहार को जंगल राज चाहिए जंगल राज में कौन सा उद्योग चलता है बिहारे के जंगल राज में कौन सा उद्योग चलाया एक ही उद्योग अफरन करो एक ही उद्योग चला अफरन करो यहाँ पर किड्नेप करना यही उद्योग था कि नहीं था अब परण्ण करना वोही उध्योग था गहिं था तो हार के समय घर के बार साम को निकल पाते थे नई गाड़ी खरिदे तो कोई उठाके ले जाता था गहीं ले जाता था और गाड़ी लेने जाव तो पिटाई होती थी यह नहीं होती थी पैसे देने पढ़ते तक नहीं देने पढ़ते थे गरीब का मकान छील लेते तक नहीं मुझे बताईए वो दिन दुबारा लाने है क्या फिर बिहार को उस हालत में ले जाना है क्या आसार नजर आ रहे हैं जबसे ये इनके साथ बैटे हैं जनवरी से लेकर के जुलाई महिने तक बिहार में चार हजार अपरन हुए हैं मुझे बताईए ये अपरन उद्योग फिर से चलने देना है भाईयो बेहनो मुझे बताईए कल रात को पटना में क्या हुआ क्या हुआ पटना में एक पुलीस अपसर को गोलियों से बुन दिया जाए उसका यही गुना था कि वो कुछ लोगों को रोक करके पूछना चाहता था कि कौन हो कहा जा रहे हो इतने मात्र से उस पर गोलियां चलाई दी गई और वो भी पटना में सरकार के सीने पर और वो भी एक पुलीस अपसर को मुझे बताईए जहाँ पुलीस अपसर सेफ नहीं है वहाँ आप सामान ने मानवी सुरक्षित होंगे क्या क्या आप बच सकते हैं क्या अभी तो जंगल राज उनके साथ बैठने का यह हाल है तो चुनाव नतीजे आने के बाद अगर गलती हो गई तो बिहार का क्या हाल होगा वो देख लीजे भाई भाईयो बेहनो इसलिए मैं आप से कहने आया हूँ कि आप कुरुपा करके बिहार को बर्बाद होने से बचाईए और बिहार में वो तांकत है कि बिहार आगे बढ़ेगा न सारा हिंदुस्तान आगे बढ़ जाएगा इतनी तांकत है बिहार में वो तांकत है लेकिन साट साल तक उस तांकत को दर किनारा किया गया है भाईयो बेहनो बिजली के खेत्र में हमने बिड़ा उठाया है हम 24 गटे बिजली देने का वादा करने आये हैं बाईयो और मैंने कहा है 2022 2022 2022 जब भारत की आजादी के 75 साल होंगे हम हिंदुस्तान में 24 गटे बिजली देने का काम पूरा कर देंगे भाईयो पूरा कर देंगे अकेले आपके अरंगाबाद जिले को बिजली के लिए 300 करोड रुपिया एक जिले के लिए देने का निरने कर लिया है भाईयो पूरे बिहार को छे हजार करोड रुपिया देने का निरने कर लिया है भाईयो बहनो पूरे हिंदुस्तान का मैं हिसाब लगा रहा था क्योंकि मुझे बिजली पहुँचा नहीं है मैंने अपसरों को बुलाया मैंने कहां पे बताओ तो कितने गाउं ऐसे हैं कि जहां अभी तक बिजली नहीं पहुची है तो नोंने हिसाब लगाया 18,000 गाउं ऐसे हैं जहां अभी तक हिंदुस्तान में बिजली नहीं पहुची है फिर मैंने पूझा सबसे ज़्यादा किस राज्य में है आपको हैरानी होगी मेरे भाईयो बेनो इन लोगों ने 60 साल राज किया 60 साल राज किया ये महा स्वार्थ बंधन के लोगों ने 60 साल राज किया 18,000 में से 4,000 गाउं आज भी अंदेरे में है वो गाउं बिहार के हैं मेरे भाईयो आप मुझे बताई इनको सजा करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए पूरे देश में 18,000 गाउं उसमें से 4,000 गाउं अकेले बिहार के हैं अगर आप मुझे बिहार में ऐसी सरकार बना के दे दो तो सबसे पहले मैं काम उठा लूँगा इन 4,000 गाउं में बिजली पहुँचाने का भाई यह नहीं कर सकते ऐसा नहीं है कि पैसों की कमी है लेकिन उनके इरादे ठीक नहीं है सरकार चलाना यह उनकी रुची का विशह नहीं है और इसलिए मेरे भाईयो बहनो वो चोबी सो गंटे राजनीची करते रहते हैं उठापट करते रहते हैं किसको बचाना किसकी मदद करना इसी में लगे रहते हैं और इसलिए वे बिहार का भला नहीं कर सकते हैं बुद्कान में पंचवर्सी योजनाओं के तहट बिहार को बिजली के लिए करीब आठ हजार करोड रुपिया भारत सरकार ने देना तै किया आठ हजार करोड रुपिया देना तै किया लेकिन ये सरकार ऐसी थी कि उसमें से बारा सो तेरा सो करोड से ज़्यादा लेनी पाए लेनी पाए बताओ अगर इन में पैसे उठा करके काम करने की ताकत नहीं है तो ये आपका भला कर पाएंगे क्या और इसलिए भाईयो बेहनो आज मैं आपके पास आया हूँ कि बिहार के भाग्य को बदलना है और बिहार के जीवन में बडलाव लाला है भाईयो बेहनो अगर मैं कोई भी हिसाब लगाता हूँ कि बैस सौचाले कम से कम कहां बने है तो नाम आता है बिहार का कोई मुझे बताएं क्या ये सौचाले जो नहीं है वो अमीर के घर में नहीं है क्या अमीर के घर में सौचाले होता है गर नहीं होता है मुझे बता है ये अमीर के घर में सोचाले होता अग नहीं होता है होता है अग नहीं होता है गरीब के घर में होता है गरीब के घर में सोचाले होना चेक नहीं होना चाहिए ये गरीब माँ बेनों को खुले में जाना पड़ता है मैं यह अपमान मन होना चाहिए यह गरीबों की बाते करने वालों ने क्यों साउचाले नहीं बनाए भई साउचाले बनाने का काम पूरा कर दिया है और आगे भी बनाने का काम तेजगती से चल रहा है कोई मेरी माँ बहन को खुले में सोचा लए जाना न पड़े उसकी इज़त की चिंता हो गरीब से गर्क गरीब को यह ववस्ता मिले यह काम हमने उठाया है भाई मुझे बताईए अमीरों का अमीरों का बैंकों में खाता होता है कि नहीं होता है होता है कि नहीं होता है लेकिन गरीब कभी बैंक में जा सकता था गरीब का खाता खुलता था भाईयों बहनों हमने जंधन योजना लाए और ऐसा अभियान चलाया ऐसा अभियान चलाया इस देश के हर गरीब परिवार को बैंक आकाउंट खाता खोल दिया गया भाईयो और आज पहली बार पहली बार गरीब को लगने लगा है कि मैं अब साहुकारों के पाँच जाने के बजाए बैंक के पाँच जा सकता हूँ ब्याज के कारण मरने के बजाए मैं सम्मान से जी सकता हूँ हमने एक मुद्रा योजना लाए हैं उस मुद्रा योजना के तहट जो छोटे छोटे लोग है सबजी बेचते हैं, दूद बेचते हैं, गाई बेल पसु पालन करते हैं चना मुम्रा बेचते हैं, दोबी का काम करते हैं, नाई का काम करते हैं अपनी साइकल पूड़ा करके कपड़े बेचने जाते हैं, अख़बार बेचने जाते हैं ऐसे लोगों को पैसों की ज़रूरत बहुत पड़ती है गर में कोई बिमार हो जाए तो भी 500 हजार रुपया किसी से मांग के लाना पड़ता है गर में कोई महमान आ जाए तो अडोस पडोस में 200-500 रुपया लाकर के महमान को समालना पड़ता है भाई यो भेनो इन गरीबों को बैंकों से पैसा नहीं मिलता था हमारी सरकान मुद्रा योजनालाई अकेले बिहार में तीन लाख लोगों को पैसे देने का काम पूरा कर दिया भाई और पूरे हिंदुस्तान में करीब करीब 26,000 करोड रुपया बैंकों से इन गरीबों को देने का काम हमने किया है और इसलिए भाईयों भेनो गरीब को ताकतवर बनाना है गरीब की आर्थिक शक्ति बढ़ानी है जिसके कान मेरा गरीब का लाख हो हमने अभी एक महिने का एक रुपया मुझे बताईए यहां कोई व्यक्ति है जो महिने का एक रुपया न दे सके हर कोई दे सकता है ने बारा महिने के बारा रुपये सिरफ बारा महिने के बारा रुपये उसकी भीमा योजना लागू कर दी और कल जब मैं नवादा में था तो मुझे बताया गया कि बहाँ यह कोई मुस्लिम परिवार उसने यह बारा रुपया वाली स्कीम ली थी और उसके परिवार में अचानक कुछ हो गया महिना पर हुआ था और उसको दो लाख रुपये का चेक आ गया भाईयो दो लाख रुपय का चेक आ गया गरीब के लिए कैसे काम होता है वो हमारी सरकार दे करके दिखाया है भाईयो बहनो मेरा एक और सपना है वो सपना पूरा करने के लिए मुझे बिहार में ऐसी सरकार चाहिए जो बिहार का भला करना चाहती है और वो मेरा सपना है कि 2022 जब देश की आजहादी के 75 साल होंगे तब गरीब को भी अपना खुद का रहने का घर मिलना चाहिए गरीब को घर मिले ये बहुत बड़ा बिड़ा मैंने उठाया है मुझे बताईए भाईयो बैनो क्या गरीब को अपना घर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए पूरी ताकत से बताओ होना चाहिए गरीब को घर होना चाहिए गर नहीं होना चाहिए हमने बिड़ा उठाया है हिंदुस्तान के गरीब परिवारों को उनका अपना घर हो गर में पानी का नल हो नल में जल हो बिजली हो सौचाले हो और नदिक में गरीब बच्चों को पढ़ने के लिए अच्छी सिक्षा की व्यवस्ता हो ये बिड़ा उठाया है भाईयो और इस काम को करने के लिए अगर राज्य सरकारे ऐसी होगी जो ये तै करें हम तो तुमसे बात ही नहीं करेंगे हम तो तुमको गुशने नहीं देंगे तुम तो डिकने हो, फ्लाने हो, ऐसे हो, वैसे हो तो गाड़ी चलेगी क्या इसलिए भाईयों भेनो मैं आज आपसे आगर करने आया हूँ कि आप बारतिय जनता पार्टी और हमारे NDA के जो साती है राम विलाज पांसवान है जितम राम माजी है भाई उपेंदर कुश्वा है ये हमारी पूरी टीम इन सब को इस चुनाओं में आप विजई बनाएगे और विजई बना करके बिहार के भागे को बदले का फैसला कर लीजिए इसी एक आग्रह के लिए आज मैं आपके पास आया हूँ भाईयो बहनो बिहार को बरबाद नहीं होने दिया जाएगा बिहार के जवानी बरबाद होई तीन तीन पीडी बरबाद हो गई भाईयो तीन तीन पीडी बरबाद होई अब इसको बरबाद नहीं होने देना है और इसलिए यह चुनाव एक तरफ जंगल राज और दूसरी तरफ विकांस राज यह पूरा चुनाव जंगल राज के खिलाब विकांस राज का चुनाव है सारी समस्याओं का समाधान विकांस में ही रखा है और इसलिए मैं आज आपके पास आया हूँ यह कहने के लिए आया हूँ कि विकांस के लिए वोड़ दीजिये दलित हो पीडित हो शोशित हो वंचित हो गरीब से गरीब हो गाउं का हो इन सब का भला विकास होगा तबी होने वाला है जवानों को रोजगार मिलेगा तो परिवार की स्थिती अपने आप बदलवाने वाली है और इस काम के लिए भारतिये जनता पार्टी के नित्रुत्म में बिहार में दो तिहाई बहुमत से सरकार बनाईए भहिया आप मुझे बताईए आज पुरी दुनिया में हिंदुस्तान का डंका भज रहा है के नहीं भज रहा है ऐसे नहीं पुरी ताकत से बताओ डंका भज रहा है के नहीं भज रहा है अमेरिका में भी भारत भारत हो रहा है के नहीं हो रहा है बुतान में भी भारत भारत हो रहा है के नहीं हो रहा है रश्या में भी भारत का गुनगान हो रहा है के नहीं हो रहा है चीन में भी भारत का जैजेकर हो रहा है कि नहीं हो रहा है चारों तरब भारत भारत हो रहा है कि नहीं हो रहा है भारत का डंका बज़ रहा है कि नहीं बज़ रहा है क्यों बज़ रहा है आज पूरी दुनिया में हिंदुस्तान का डंका क्यों बज़ रहा है भाईयों क्यों बज़ रहा है क्यों बज़ रहा है क्यों बज़ रहा है भाईयों पूरी दुनिया में हिंदुस्तान का डंका क्यों बज़ रहा है मोधी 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 के कारण नहीं बज़ रहा है मेरे दोस्तों ये पूरे दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बज़ रहा है सबासो करोड हिंदुस्तानियों के कारण बज़ रहा है आपके कारण बज़ रहा है आपने ऐसा काम किया है जिस काम के कारण आज दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बज़ रहा है आपने तीस साल के बाद दिल्ली में पूर्णा बहुमत वाली सरकार चुनी है पूर्णा बहुमत वाली सरकार चुनी है और इसके कारण दुनिया के किसी भी नेता को जब मैं मिलता हूँ उससे हाथ मिलाता हूँ अगर गले लगाता हूँ तो उसको मोदी नहीं दिखाई देता है उसको सवाथ सो करोड हिंदुस्तानी दिखाई देते हैं सवाथ सो करोड और इसके कारण वो आज भारत का लोहा मानने लगा है आप मुझे बताईए बिहार का डंका बजना चाहिए कि नहीं बजना चाहिए हिंदुस्तान में बिहार का लोहा मानना पड़े ऐसा होना चाहिए हिंदुस्तान के हर कौने में बिहार का जैजेकार होना चाहिए कि यहीं होना चाहिए चारों तरब बिहार की गुंज होनी चाहिए आ चाहिए जैसक्त कि अगर यह करना है खतो बिहार में भी आपको दो तीहाई बहुमत से सरकार बनानी पड़ेगी कि बनाऊगे कि दो कि हैला हमभाष से भाजपा ãyаемडिए की सरकार बनाएगे ये सारी दुनिया बिहार की ताकत को मान लेंगी भाईयों इसलिए मैं कहता हूँ विकास के रास्ते खुल जाएंगे। विकास के रास्ते खुल जाएंगे। बिहार बदल जाएगा। और जैसा अपने मुझे प्रारम में बादा किया था कि आप एक एक इहां आया हुआ व्यक्ति 16 तारिक तक 50-50 लोगों के पीछे संपर करेगा उनको बात समझाएगा उनको वोट डलबाएगा और बटन दबा करके भाजपां इंडिये की सरकार बनाएगा सभी नेताओं से प्रातना आजाईए मेरे साथ मुठी बन करके बोलिए भारत माता की दूर दूर से आवा जानी चाहिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद जले मेंद अर प्र्फू हुआओें कि अप जाजय हुआएं